ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Aviral Trivedi और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, विशेष श्रृंखला के अंतर्गत आजकल हम भगवान विष्णु के अवतारों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। उसी श्रृंखला में आज बात करते हैं महर्षि वेदव्यास की, जो कि भगवान विष्णु के उन्नीसवें अवतार माने जाते हैं। महर्षि वेदव्यास को भगवान श्री हरि विष्णु का उन्नीसवां अवतार माना जाता है। भगवान व्यास नारायण के कलावतार थे। वे महाज्ञानी महर्षि पाराशर के पुत्र के रूप में प्रकट हुए थे। उनका जन्म कैवर्त राज की पोष्य पुत्री सत्यवती के गर्भ से यमुना के द्वीप पर हुआ था। उनके शरीर का रंग काला था, इसीलिए उनका एक नाम कृष्णद्वैपायन भी था। इन्होंने ही मनुष्यों की आयु और शक्ति को देखते हुए वेदों के विभाग किए, इसीलिए इन्हें वेदव्यास भी कहा जाता है। इन्होंने ही महाभारत ग्रंथ की रचना की। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार महर्षि व्यास त्रिकालज्ञ थे तथा इन्होंने दिव्य दृष्टि से देखकर जान लिया था कि कलयुग में धर्म क्षीण हो जाएगा। धर्म के क्षीण होने के कारण मनुष्य नास्तिक, कर्तव्यहीन और अल्पायु हो जाएंगे। एक विशाल वेद का सांगोपांग अध्ययन उनकी सामर्थ्य से बाहर हो जाएगा, इसीलिए महर्षि वेदव्यास ने वेद का चार भागों में विभाजन कर दिया, जिससे कि कम बुद्धि और कम स्मरण शक्ति रखने वाले भी वेदों का अध्ययन कर सकें। व्यास जी ने उनका नाम रखा ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। पौराणिक महाकाव्य युग की महान विभूति महाभारत, अठारह पुराण, श्रीमद् भागवत, ब्रह्मसूक्त, मीमांसा जैसे अद्वितीय साहित्य दर्शन के प्रणेता वेदव्यास का जन्म आषाढ़ पूर्णिमा को लगभग तीन हजार ईसा पूर्व में हुआ था। वेदांत दर्शन अद्वैतवाद के संस्थापक वेदव्यास ऋषि पाराशर के पुत्र थे। पत्नी आरुणि से उत्पन्न इनके महान पुत्र बाल योगी सुखदेव थे। रामनगर के किले में और व्यासनगर में वेदव्यास का मंदिर है, जहां माघ में प्रत्येक सोमवार मेला लगता है। गुरु पूर्णिमा का प्रसिद्ध पर्व व्यास जी की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। मित्रों, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।